20 April 2022 को Nissan ने अपने Datsun brand को इंडिया में discontinue कर जी Datsun ने इंडिया में सिर्फ तीन गाडिया लॉंच, Go, Go Plus और Ready Go तीन गाडियों के साथ Datsun ने इंडिया में कोई legacy तो नहीं छोड़ी पर कहानी काफी interesting है पहला गलत शुरुबात 2014 में Datsun ने शुरुबात की Go Entry Level Hatchback के साथ ये वो समय था जब इंडियान कर्जूमर जादा पैसे देकर बड़ी गाड़ी देने को तयार था पर से Datsun का USP था सब 4 लाग प्राइस टाग जिसके ग्रहक थे टीर 2 और टीर 3 सिटीज में पर सर्वेस सेंटर्स थे मेट्रो सेटी में पूरी स्ट्राटजी ही गलाद दूसरा बेकार बिल्ड कॉलिटी Nissan Datsun को बजट ब्राने में इतना मजगूल था कि फीचर्स देना ही भूल गया बिना लिट के गलव बॉक, म्यूजिक सिस्टेम मानो मजा एक्सपोस्ट वेल्डिंग, जीरो साउंट डैंप और पता नहीं क्या उपसे जी एन कैप में जीरो स्टार रेटिंग इसने ब्रैंड को बुई दरा हट किया पीसरा, इंडिया को चीप कार्स का मार्केट समझ लाग निसान ने इधर नैनो वाली गलती की और डैट्सन को चीप ब्रैंड बता है हाँ माना कि इंडिया एक प्राइस सेसिटिव मार्केट है बट इंडियन बायर वैल्यू फर मनी पहले देखता है चीप नहीं, अफोडेबल गाड़ी बनाओ क्या आपको पता है, निसान की पॉपिलर मैगनाइट पहले डैट्सन बन रही है आप फ्रंट गिल देखिए, पर 2019 में मैगनाइट में निसान का बैज ही लगा ऐसे और कॉंटेंट के लिए सब्सक्राइब टुगो मिल्या